हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का CLASS TIME YouTube channel में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं hindivyakaran के बहुत ही शानदार टॉपिक वाक्य शुद्धि के बारे में। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, जो hindivyakaran है वो कंपटीशन में होने वाले लगभग सभी एग्जाम्स में आती है। तो अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें hindivyakaran आती है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको वही क्वेश्चन करवाऊंगी जो एग्जाम में आए हुए हैं और आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप CLASS TIME YouTube channel पर नए हैं तो CLASS TIME YouTube channel को सब्सक्राइब कर पास में ही बेल आइकन है उसे प्रेस कर ऑल पर क्लिक कर दे ताकि भर्तियों से रिलेटेड जितनी भी अपडेट्स है वो आपको मिलती रहे। तो देखिए यहाँ पर हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, व्याकरण की दृष्टि से कौन सा वाक्य सही नहीं है? तो इसमें से अशुद्ध वाक्य बताना है। तो देखिए यहाँ पर राइट आंसर इसका होगा ऑप्शन नंबर स, वह सदैव ही सत्य बोलता है। यहाँ पर सदैव ही नहीं आएगा, वह सदैव सत्य बोलता है, यह वाक्य इसमें सही होगा। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर इसमें व्याकरण की दृष्टि से शुद्ध वाक्य है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर स, शीघ्र ही वह आंदोलन देशव्यापी हो गया। ये क्या है? व्याकरण की दृष्टि से शुद्ध वाक्य है। इसके अलावा देखिए यहाँ पर दिल्ली में अनेक दर्शनीय स्थल देखने योग्य है, यानी कि देखिए यहाँ पर दर्शनीय भी आ रहा है और देखने योग्य भी आ रहा है, तो ये दोनों शब्द क्या है? एक ही है। इसके अलावा देखिए ये डब्बा केवल मात्र, ये देखिए केवल और मात्र ये दोनों एक ही हैं। इसके अलावा देखिए आज की, यहाँ पर आज और वर्तमान, ये देखिए आज का और वर्तमान का जो मीनिंग है वो एक ही है, तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर स, ये क्या है? अशुद्ध वाक्य है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर निम्नलिखित में अशुद्ध वाक्य है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर अ, नौजवान युवकों को आगे आना चाहिए। यहाँ पर देखिए दोस्तों नौजवान और युवक, ये दोनों में से एक ही इसमें शब्द आना चाहिए, या तो नौजवान आना चाहिए या फिर युवक आना चाहिए। तो इसमें दोनों ही शब्द आ गए हैं, तो ये जो वाक्य है वो क्या हो जाएगा? अशुद्ध। और जो हमारा राइट आंसर है वो भी क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर अ। नेक्स्ट देखिए इनमें से अशुद्ध वाक्य है, इसमें भी क्या है, हमें अशुद्ध वाक्य बताना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर अ, भ्रमर पुष्पों के परागों को चूसता है। यहाँ पर परागों नहीं आएगा, पराग आएगा, भ्रमर पुष्पों के पराग को चूसता है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर निम्नलिखित में कौन सा वाक्य व्याकरण की दृष्टि से अशुद्ध है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर अ, वह दंड देने के योग्य है। ये क्या है? वाक्य अशुद्ध है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध वाक्य है, तो इसमें शुद्ध वाक्य बताना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर स, मैं सारी रात जागता रहा, ये क्या है? शुद्ध वाक्य है। इसके अलावा जो ये तीनों हैं वो क्या है? अशुद्ध, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर स। नेक्स्ट, अशुद्ध वाक्य को छांटिए, तो दोस्तों इसमें अशुद्ध वाक्य बताना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर स, मेरा चश्मा तुमसे अच्छा है, ये क्या अशुद्ध है। मेरा चश्मा तुम्हारे चश्मे से अच्छा है, तुमसे अच्छा यहाँ पर नहीं होगा, तुम्हारे चश्मे से अच्छा है, तो ये क्या है? गलत वाक्य है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें? अशुद्ध वाक्य ही पूछा है, तो राइट आंसर इसमें ऑप्शन नंबर स। नेक्स्ट, शुद्ध वाक्य छांटिए, इसमें शुद्ध वाक्य बताना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर अ, बंदूक एक उपयोगी अस्त्र है, ये क्या है? शुद्ध वाक्य है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर शुद्ध वाक्य है, इसमें भी शुद्ध वाक्य बताना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर स, यह ऐतिहासिक घटना है, ये क्या है? शुद्ध वाक्य है।
इसके अलावा देखिए यहाँ पर दरअसल में वह उससे प्रेम करता है, डाकू के पैरों में हथकड़ियाँ पैरों में नहीं होती है, हथकड़ियाँ हाथों में होती है। इसके अलावा देखिए आपका भवदीय नहीं होता है, तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर स। नेक्स्ट देखिए निम्नलिखित में कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर स। कश्मीर में अनेक दर्शनीय स्थल है। देखिए यहाँ पर अनेक दर्शनीय, ये क्या है? शुद्ध वाक्य है। इसके अलावा देखिए कश्मीर में अनेक दर्शनीय स्थल देखने योग्य हैं, यानी कि दर्शनीय और देखने योग्य एक ही बात होती है। अनेक दर्शनीय स्थल, इसमें भी देखिए दर्शनीय स्थल देखने योग्य एक ही बात है ये सभी, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर स। नेक्स्ट देखिए शुद्ध वाक्य इंगित करें, यहाँ पर शुद्ध वाक्य बताना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द, पानी का गिलास लाओ, ये क्या है? शुद्ध वाक्य है। नेक्स्ट निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो इसमें भी शुद्ध वाक्य बताना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर स, राम ने भरपेट मिठाई खाई, ये क्या है? शुद्ध वाक्य है। नेक्स्ट देखिए निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ब, मैं आपके सौजन्य पर मुग्ध हूँ, ये क्या है? शुद्ध वाक्य है। नेक्स्ट किस क्रमांक का वाक्य शुद्ध है? तो इसमें भी शुद्ध वाक्य बताना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द, प्रमाण सहित उत्तर दीजिए, तो ये क्या है? शुद्ध वाक्य है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर मैं इतना मीठा चाय पी सकता नहीं पी सकता, वाक्य में दोष है, यानी कि इसमें क्या अशुद्धि है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर अ, अन्विति। नेक्स्ट देखिए अशुद्ध वाक्य है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर स, उसे व्यर्थ सहायता देने से कोई लाभ नहीं है। तो दोस्तों देखिए व्यर्थ भी लिखा है और लाभ भी लिखा है, तो ये क्या है? वाक्य अशुद्ध है। नेक्स्ट देखिए शुद्ध वाक्य नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द, हमें भोग विलास पर धन नष्ट नहीं करना चाहिए, ये क्या है? शुद्ध वाक्य है, तो द इसका आंसर ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए शुद्ध वाक्य है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर द, आपका यह मत ग्राह्य है, ये क्या है? शुद्ध वाक्य है। नेक्स्ट वचन संबंधी अशुद्धि से रहित वाक्य है, यानी कि किस वाक्य में वचन संबंधी अशुद्धि नहीं है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर द, जैन साहित्य प्राकृतिक में लिखा है, लिखा गया है, तो ये क्या है? शुद्ध वाक्य है। नेक्स्ट इनमें से व्याकरण की दृष्टि से कौन सा वाक्य अशुद्ध है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द, कृपया इस निमंत्रण को स्वीकार करने की कृपा करें। ये देखिए कृपया भी लिखा हुआ है और यहाँ पर कृपा भी लिखा हुआ है, तो ये क्या है? ऑप्शन नंबर द क्या है? गलत हो जाएगा, ये वाक्य क्या है? अशुद्ध है। नेक्स्ट देखिए इनमें से व्याकरण की दृष्टि से कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो इसमें शुद्ध वाक्य बताना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर अ, उसके भाषण का एक एक शब्द नपा तुला था, ये क्या है? शुद्ध वाक्य है। इसके अलावा देखिए यहाँ पर सभी लोग अपनी राय दें, ये भी गलत है। शीतकाल के समय दिन छोटे होते हैं, तो शीतकाल के समय, तो समय और शीतकाल एक ही बात है, काल और समय क्या है? एक ही बात है, तो इसमें रिपीट हो रहा है ये। इसके अलावा हमें परस्पर सहयोग करना चाहिए, परस्पर और सहयोग, ये भी एक ही बात है, तो ये सारे ऑप्शन गलत हो जाएंगे। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर अ इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, इनमें से व्याकरण की दृष्टि से कौन सा वाक्य शुद्ध है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर स, यह बात आपके स्वभाव के अनुकूल नहीं है। तो ये क्या है? शुद्ध वाक्य है। इसके अलावा देखिए, वह शुक्रवार के दिन लौटेगा, यानी कि शुक्रवार तो खुद एक दिन है, तो इसके साथ दिन लिखना व्यर्थ हो जाएगा। इसके अलावा देखिए, हमें संकट के अंदर घबराना नहीं चाहिए, संकट के अंदर ये गलत हो जाएगा, हमें संकट में घबराना नहीं चाहिए, ये वाक्य शुद्ध होगा। इसके अलावा देखिए, वह सदैव ही विलंब से आता है, ही इसमें नहीं लगेगा, वह सदैव विलंब से आता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर स, ये क्या है? शुद्ध वाक्य है। नेक्स्ट, पदक्रम की दृष्टि से निम्नलिखित में कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ब, प्रधानमंत्री के साथ तीन मंत्री और चार सांसद थे, ये क्या है? पदक्रम की दृष्टि से शुद्ध वाक्य है। इसके अलावा देखिए, महाराजा के साथ तीन दासियां और राजमाता थी, तो ये भी गलत है इसके। और कई विद्यालयों के छात्र नकल करते हुए पकड़े गए, ये भी गलत हो जाएगा। इसके अलावा देखिए, वह पुत्रवत अपने विद्यार्थियों से स्नेह करता है, ये भी ऑप्शन इसमें गलत हो जाएगा। तो राइट आंसर इसका ब ऑप्शन इसका सही होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में शुद्ध वाक्य है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ब, वह चलते चलते खा रही है, ये क्या है? शुद्ध वाक्य है। इसके अलावा देखिए, यहाँ पर तेरे को कितनी बार मना किया है, तो तेरे को नहीं आएगा इसमें, तुझको आएगा। इसके अलावा देखिए, एक खाने की थाली लगाओ, तो एक खाने की थाली नहीं होगा, खाने की एक थाली लगाओ, ये इसका राइट वाक्य होगा। इसके अलावा देखिए यहाँ पर कृपया मेरी प्रार्थना स्वीकार करने की कृपा करें, अब ये कृपया भी लिखा हुआ है, यहाँ पर कृपा भी लिखा हुआ है, तो ये ऑप्शन भी क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ब इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट, विशेषण की दृष्टि से कौन सा वाक्य अशुद्ध है? तो इसमें से अशुद्ध वाक्य बताना है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर स, ख्यात आतंकवादी पकड़ा गया, ये क्या है? अशुद्ध वाक्य है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर निम्नलिखित में से किस वाक्य में सर्वनाम का सही प्रयोग नहीं हुआ है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर द, मेरे को यह रुचिकर नहीं, इसमें क्या है? सर्वनाम का सही प्रयोग नहीं हुआ है, मेरे को नहीं आएगा इसमें, मुझको आएगा, मुझको यह रुचिकर नहीं। इसके अलावा देखिए यहाँ पर इनमें से किस वाक्य में वचन संबंधी अशुद्धि है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर अ, दिल्ली में चार गिरफ्तारी हुई, इसमें क्या है? वचन संबंधी अशुद्धि है, यानी कि चार है तो चार क्या है? बहुवचन है, तो इसमें गिरफ्तारी नहीं आएगा, गिरफ्तारियां आएगा। दिल्ली में चार गिरफ्तारियां हुई, तो इसमें ये क्या है? अशुद्धि है, तो ऑप्शन नंबर अ इसमें सही हो जाएगा। इसके अलावा देखिए, यह मेरे ही हस्ताक्षर है, ये सही है। हिमालय पर्वतों का राजा है, ये भी शुद्ध वाक्य है। प्यास के मारे उसके प्राण निकल गए, ये भी शुद्ध वाक्य है, तो अशुद्ध वाक्य क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर अ। नेक्स्ट, इनमें से किस वाक्य में क्रिया संबंधी अशुद्धि है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द, उसने मुझे गाली निकाली, इसमें क्या हो जाएगा? गाली निकाली नहीं, गाली दी होगा। ओके, तो इसका जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन नंबर द। नेक्स्ट, निम्नलिखित में कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो इसमें भी शुद्ध वाक्य बताना है, तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर द, कृपया पत्रोत्तर शीघ्र दें, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द. तो दोस्तों कैसा लगा आपको वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, पास में ही बेल आइकन है उसे प्रेस कर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि ऐसे ही वीडियो की अपडेट्स आपको मिलती रहे। ओके दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।